हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 4 उबले हुए आलू ले लिए हैं। इसे हम मैश कर लेंगे। तो इसे हमने मैश कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे 3 चम्मच सूजी, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, 1 चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे। आमचूर पाउडर की जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। 1 चम्मच जीरा डालेंगे, 1 चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे। इसके जगह पे आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। 1 बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे, बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे, थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ चीज़ डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएंगे। अब इसमें से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे, इस तरह से गोल बना लेंगे। अब इसे हम सूजी में कोट कर लेंगे। इसी तरह हम सारे को बना लेंगे। जब भी आपको चटपटा खाने का मन करे तो आप इसे आसानी से झटपट बना सकते हैं। तो देखिए मैंने सारे को बनाकर तैयार कर लिया है। यहाँ पे मैंने तेल को पहले से ही गर्म होने के लिए डाल दिया था। तेल अब मीडियम गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके इसको डाल देंगे। जितना आ सके हम उतना इसमें डाल देंगे। तो अब हम फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। इसे हम तुरंत नहीं पलटेंगे, थोड़ी देर बाद इसे हम पलट देंगे। इसे हम हाई फ्लेम पर नहीं फ्राई करेंगे। अब इसे लाइट गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखेंगे। तो देखिए अब ये लाइट गोल्डन हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह हम सभी को फ्राई कर लेंगे। अब हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। अब आलू का नाश्ता बनके तैयार है।
तो आप भी इस recipe को बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको आज की recipe कैसी लगी। अगर आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।